नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं tds के नए सेक्शन के बारे में जो कि फाइनेंस बिल के अंदर ऐड किया गया है। डिटेल में समझेंगे। ये जो सेक्शन है tds ऑन online gaming के लिए है। पहले हम इसको सेक्शन 194 बी में ही काउंट कर रहे थे, लेकिन अभी गवर्नमेंट ने इसको अलग कर दिया है, सेक्शन 194 BA बना दिया है। तो डिटेल में समझेंगे इसके बारे में, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। tds की लिमिट, रेट और इसके क्रेडिट के प्रोसीजर के बारे में समझाऊंगा आपको। तो चलिए इसको डिटेल में समझते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों देखो, ये है सेक्शन 194B। 194B के बाद ये एक नया सेक्शन बनाया गया है और इस सेक्शन को अलग कर दिया गया है। पहले हम 194B में ही इसको काउंट कर रहे थे Online Gaming के ऊपर। इवन मेरे चैनल पे आपको वीडियो भी मिलेगी जिसके अंदर मैंने 194B में बताया है कि Online Gaming के ऊपर जो भी इनकम बनेगी तो 194B में आपका tds डिडक्ट होगा। लेकिन नहीं, अभी इसको गवर्नमेंट ने अलग कर दिया है। और मज़े की बात यह है, इसे 1 जुलाई 2023 से, मतलब इसी साल से जुलाई महीने से इस TDS सेक्शन को एप्लीकेबल करने वाली है। अगर आपकी इनकम किससे बनती है, Online Gaming से बनती है, क्योंकि जो अभी Online Gaming की जो मार्केट है इंडिया के अंदर बहुत बड़ी हो चुकी है और यहाँ पे अगर आपकी इनकम Online Gaming से बनती है तो tds डिडक्ट किया जाएगा 1 जुलाई 23 से। तो चलिए इसके बारे में समझते हैं। सेक्शन 194BA एक नया सेक्शन जो कि TDS on online gaming income के ऊपर है। तो सबसे पहले सेक्शन में यहाँ पे गवर्नमेंट के लिए देखो, तो दोस्तों इसके सब सेक्शन 1 के बारे में बात करें, सेक्शन 194BA के अंदर जो सब सेक्शन 1 है वहाँ पे ये बोलता है कि देखो यूज़र अकाउंट में जो भी अमाउंट आपने जीता हुआ है, Online Gaming income से जो अमाउंट जीता है वो आपके यूज़र अकाउंट में है, तो जब आप उसे विड्रॉल करोगे तो उस केस में आपके ऊपर tds एप्लीकेबल हो जाएगा और tds काटा जाएगा जो रेट डिफाइंड है। ठीक है, मतलब होता क्या है, देखो Online Gaming खेलते हैं तो आपका जो भी यूज़र अकाउंट होता है उसमें मनी इकट्ठा होता रहता है। ठीक है, तो कुछ टाइम बाद आप उसमें से विड्रॉल करते हो अपने बैंक अकाउंट में, तो जब विड्रॉल करोगे तो उस केस में tds काटा जाएगा। इवन जैसी फाइनेंशियल ईयर का एंड होगा तो जितना भी मनी आपने जीता होगा Online Gaming income से, तो उसके ऊपर tds काट लिया जाएगा फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद, चाहे आप विड्रॉल करो या ना करो। और विड्रॉल करते हो तो काटा जाएगा ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर. तो ये tds काटेगा कौन? tds वो काटेगा जो ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करा रहा है Online Gaming का। मान लो Online Gaming का जो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है, और उससे आपने कुछ पैसा जीता, जो भी यूज़र अकाउंट में आप विड्रॉल करोगे तो जो प्रोवाइड करा रहा है पर्सन जो आपके अकाउंट में वो अमाउंट क्रेडिट करेगा, वो tds काट के ही क्रेडिट करेगा। ठीक है, फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी कि उस tds को गवर्नमेंट को जमा कराना। सो दोस्तों इसमें जो रेट होगा, देखो रेट यहाँ पे डिफाइन नहीं है और हो सकता है इसके लिए गवर्नमेंट गाइडलाइंस लेके आए, लेकिन मैं बता दूँ 30% tds लगेगा क्योंकि 30% का incometax लगा दिया है इसके ऊपर, तो जो tds कटेगा वो 30% कटेगा। बाकी इसके ऊपर अभी क्लेरिफिकेशन आनी बाकी है ये एक जुलाई तेईस से एप्लीकेबल होगा, उससे पहले ही गवर्नमेंट क्लेरिफिकेशन इशू करेगी और गाइडलाइंस भी इशू करेगी। अभी तो ये फाइनेंस बिल के अंदर है, पहले फाइनेंस एक्ट बनेगा, उसके बाद इसको एप्लीकेबल किया जाएगा। तो गवर्नमेंट इसके लिए सर्कुलर या गाइडलाइंस इशू करेगी। और इसमें बात करें लिमिट की, तो इसमें कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक है। अगर आपकी एक रुपये की इनकम होगी तो भी इसके ऊपर TDS काटा जाएगा थर्टी परसेंट। तो जो लिमिट है इसके ऊपर एक भी नहीं है। बाकी देखते हैं गवर्नमेंट क्या है इसके ऊपर क्लेरिफिकेशन लेके आती है और कैसे ये एप्लीकेबल होता है। चैनल के साथ बने रहना ताकि आपको इस तरह का अपडेट मिलता रहे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।